बरोट जो की उल्रिवर के किनारे पर सिच्वेटिड है यह हिमाचल प्रदेश के मंडी डिस्टी का एक छोटा सा टाउन है और यह चारो तरफ से धौलाधार रिंजिस से घीरा हुआ है बरोट रोड से वेल कनेक्टिड है और डेली से बरोट पहुंचने के लिए आपको अराउंड 11 तू 12 वार्ज लगेंगे बरोट जो 1920 तेक एक बहुत छोटा गाउं हुआ करता था इसको ब्रिटिशर्ज ने डेवलब किया था शानन हाइड्रो इलेक्टिड प्रोजेक्ट के लिए जो की मेगवाट केपैसिटी में इंडिया का फर्स्ट हाइड्रो इलेक्टिड प्रोजेक्ट था बिफोर इंडिपेंडेंडेंस बरोट ब्रिटिशर्ज की एक बहुत पॉपुलर डेस्टिनेशन हुआ करती थी और बरोट में आपको ब्रिटिश एरा के दौरान कंस्ट्रक्टिड काफी सारी बिल्डिंग्स देखने को मिलेंगी बरोट की मार्केट ऑल्दो एक चोटी मार्केट है बट बेसिक नीट्स की सारी चीज़ें आपको बरोट में ईजीले मिल जाएंगी और यहाँ पे रुकने के लिए आपको होमस्टेज, होटेल्स या कैम्प्स के उपशन ईजीले मिल जाएंगे बरोट की एक और स्पेशलिटी है यहां की ट्राउट फिश यहां पे बहुत सारे ट्राउट फिश फार्म्स हैं और अगर आप नौन वेजिटेरियन हैं तो यहां पे ट्राउट फिश का नजारा जरूर लेना चाहिए बरोट, कुलू और कांगा की माउंटेंस के काफी सारे ट्रेक्स का बेस पॉइंट भी है तो अगर आप ट्रेकिंग के शौकीन हैं तो आपको भी बरोट से काफी सारे ट्रेक करने के आप्शन्स मिल जाएंगे और ये जो आप अपने सामने देख रहे हैं ये ब्रिटिश टाइम का कंस्ट्रक्ट किया हुआ एक रेलवे ट्रेक है जो कि माउंटें टॉप पे क्लाइम करता है और कुछ एक पॉइंट्स पे तो 45 डिगरी की स्लोप्स पर भी होता है तो शायद ही आपने ऐसा रेलवे ट्रेक कहीं और पर देखा होगा और अगर आप भी मेरी तरह एक इको टूरिजम एंथुजियास्ट हैं तो आपको भी बरोट और उसके आसपास के नजारे बहुत पसंद आने वाले हैं हिमाचल प्रदेश की किसी भी डेस्टिनेशन के बारे में अगर आपको कोई भी इन्फॉर्मेशन चाहिए तो हमारे डिस्क्रिप्शन बॉक्स को जरूर चेक करें अब चलो मैं आपको लेकर चलता हूँ बीड बिलिंग बीड बिलिंग जाने के लिए हमें जोगिंदर नगर क्रॉस करते हुए बीड पहुंचना पड़ेगा बीड बिलिंग का क्लेम टू फेम है पेरे गलाइडिंग क्योंकि यहां पर 2015 का पेरे गलाइडिंग वरल कप हुआ था बीड बिलिंग वैसे तो दो अलग अलग जगाएं हैं बट इनका नाम एक साथ इसलिए लिया जाता है क्योंकि बिलिंग यहां की टेक आफ साइट है और बीड यहां की लेंडिंग साइट है और आप आसमान में यहां जहां भी देखेंगे आपको बस पेरे गलाइडर्स ही दिखेंगे तो यह था बरोट और बीड बिलिंग अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी हो तो इसको लाइक जरूर कीजिए और हमारे चैनल को सबस्क्राइब भी जरूर कीजिए थेंक यू